हेलो एवरीवन, देखिए आज हम लोग काफ़ी इंपॉर्टेंट सीरीज यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं। हमारा टारगेट क्या है, यूपी पीसीएस 2024 17 मार्च को जो होने वाला, बहुत ही कम टाइम बचा है। तो इसमें क्या है कि कुछ क्वेश्चन, वैसे हम लोग इससे रिलेटेड आपको एक वीडियो मिली होगी पीवाईक्यू क्यों ज़रूरी है, ठीक है, कल आपको एक शाम को वीडियो मिली होगी, तो उसमें इस सीरीज़ को लेके पूरा डिटेल में आपको डिस्कस कर दिया गया, ठीक है। आज उस पर बहुत नहीं बात करेंगे हम लोग, बस ये है कि जो सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं इसमें आज Geography से स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। Geography के अलावा आपको हिस्ट्री, पॉलिटी, Geography हो ही गई है, इकोनॉमिक्स रिलेटेड, यूपी, हर सब्जेक्ट के ऐसे क्वेश्चन आपको मिलेंगे, ठीक है। इसमें क्या है कि इसमें हम लोग वो क्वेश्चन फाइंड आउट कर रहे हैं जो कई बार पूछे जा रहे हैं, या फिर जो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर आए हैं उसके एक्सप्लेनेशन से कहाँ से क्वेश्चन हर साल बन रहे हैं, एक्सप्लेनेशन से क्वेश्चन कैसे उठा ले रहा है, ठीक है। जैसे हमने जनसंख्या वाला देखा होगा Geography में, एक दो साल पहले माल्थस वाला सिद्धांत आया था, फिर अगले साल उसके एक्सप्लेनेशन से या ऑप्शन से उन्होंने दूसरा क्वेश्चन बना दिया था। तो उस सबको लेके एक नई सीरीज स्टार्ट हो रही है। अगर आपने इसको फॉलो कर लिया हर सब्जेक्ट का, ठीक है, तो मिनिमम आपको फिक्स है कि 55 प्लस क्वेश्चन यहाँ से आपको डायरेक्ट देखने को मिलेंगे, ठीक है। क्वेश्चन उसका एक्सप्लेनेशन आप जो है कई बार आप वीडियो देख पाए तो देखिए, और नोट करना चाहें तो आप जहाँ पे आपको लगे आपको चीज़ें नहीं पता है तो आप उसको नोट भी करते चलिए, ठीक है। और 55 प्लस क्वेश्चन ये है ही, साथ में आपको देखिए 30-35 क्वेश्चन जो करंट का वेटेज होता है, मतलब 35 प्लस आ जाते हैं क्वेश्चन। और बहुत एफर्ट नहीं करना, बस आप जो शिल्पी मैम की डेली वीडियो आ रही है बस आप उसको फॉलो करते रहिए, और कुछ telegram पे जो इंपॉर्टेंस पिक होती हैं उसमें भेज दी भेज दी जाती है, आप देखते रहिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज Geography का। ये, ये है telegram हमारा ग्रुप, आप इसको ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे लेक्चर से रिलेटेड या पीडीएफ सब यहाँ पे शेयर की जाती है, ठीक है। देखिए पहला क्या क्वेश्चन हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र ज्वारीय ऊर्जा उत्पादन का प्रमुख क्षेत्र है, ठीक है। कह रहा है बंगाल की खाड़ी, खंभात की खाड़ी, मनार की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी, ठीक है। तो कौन सा ज्वारीय ऊर्जा, ठीक है, इसमें बहुत बार ये क्वेश्चन आता है ज्वारीय ऊर्जा से रिलेटेड, ठीक है। आप देखिए क्या होता है ज्वारीय ऊर्जा में, तो आपने देखा होगा जब समुद्र का ऐसे वाटर जाता है या फिर कहीं ऊंचाई से पानी गिराया जाता है तो नीचे व्हील लगी रहती है, उससे ऊर्जा जो उत्पन्न होती है, ये पूरा प्रोसेस होता है, ठीक है। अब देखिए ज्वारीय ऊर्जा का सबसे अगर देखेंगे तो स्रोत क्या है, इसमें आपका आंसर हो जाएगा गल्फ ऑफ खंभात, ठीक है, मतलब कि खंभात की खाड़ी, इसका आंसर आपका ये हो जाएगा सी, ठीक है, ए बी ये सी हो जाएगा, सी हो जाएगा। और ये भी ध्यान रखिएगा जो ज्वारीय ऊर्जा क्या है, ज्वारीय ऊर्जा हमारा जो है एक नवीकरणीय ऊर्जा में आता है, ठीक है। तो नवीकरणीय ऊर्जा और कौन नवीकरणीय है या नहीं, ऐसे भी कई बार वो ऑप्शन में पूछ लेते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और Geography में मोस्ट अगर आप ढूंढेंगे कि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन कौन पूछेगा तो इससे रिलेटेड सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बने हैं, ठीक है, कि पूर्ववर्ती नदियाँ मतलब कौन बंगाल की खाड़ी में गिरती है, कौन अरब सागर में, में गिरती है, इससे रिलेटेड, और उत्तर दक्षिण वाली नदियाँ, इससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आए हैं। तो कह रहा है इन पश्चिम वाहिनी नदियों में से कौन दो पर्वत श्रेणियों के बीच में बहती है, ठीक है, देखिए सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपको अगर देखने को मिलेंगे तो नर्मदा, सिंपल सी बात है कि हमारी ज़्यादातर नदियाँ क्या होती हैं, वो बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं, लेकिन कुछ नदियाँ ऐसी हैं जो हमारी अरब सागर में जो गिरती हैं, उससे रिलेटेड जो अरब सागर में गिरती हैं, ठीक है, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। स्पेशली उत्तर भारत की तो बहुत ही पूछी जाती हैं। तो देखिए इसमें कह रहा है कि दो पर्वतों के बीच में कौन नदी बहती है, तो इसका देखिए सिंपल सा आंसर है कि इसमें क्या आंसर बी हो जाएगा, नर्मदा। अब देखिए अगर अब नर्मदा के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, क्योंकि इससे बहुत नर्मदा नदी आप देखेंगे तो कौन, विंध्याचल पर्वत श्रेणी में अमरकंटक नामक स्थान से निकलती है, ठीक है, अमरकंटक नामक स्थान से निकलती है, अमरकंटक की पहाड़ियों से। और इसकी लंबाई देखेंगे टोटल 1312 किलोमीटर है, ठीक है। यात्रा करते हुए कहाँ पे गिरती है, यहीं पे खंभात की खाड़ी में, ठीक है। तो यहाँ से अगर देखेंगे तो ये यहाँ पे देखिए जौहरी ऊर्जा पूछे, यहाँ पे ये जाके गिरती है खंभात की खाड़ी में। और अगर पूछ रहा कि अब दो पर्वतों के बीच में बहती है, अब दो पर्वत के उत्तर में इसमें देखेंगे तो उत्तर में इसके विंध्याचल पर्वत, ठीक है, उत्तर में विंध्याचल है, और साउथ में मतलब दक्षिण में कौन सी पर्वत श्रृंखला है, सतपुड़ा, सतपुड़ा पर्वत, ठीक है। और स्पेशली क्या है कि विंध्याचल है, नीचे अगर सतपुड़ा है तो ये नीचे क्या है, एक घाटी सी, इसको बोलते हैं भ्रंश घाटी, ठीक है, भ्रंश घाटी। तो भ्रंश घाटी में बहती हुई ये जाके अरब सागर में या खंभात की खाड़ी में गिर जाती है। तो कौन सी नदी भ्रंश सागर में सॉरी भ्रंश द्वारा प्रवाहित होती है, ये भी क्वेश्चन बन जाता है कई बार, तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो भ्रंश इसमें ये नदी और प्लस वहाँ से अमरकंट वहाँ से आप देखेंगे तो माही नदी और तापी, ठीक है, और ये लूनी, और ये सब नदियाँ कई बार पूछी जाती हैं, हालांकि इसको क्वेश्चन वाइज हम डिस्कस करते चलेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सा सही सुमेलित है, ठीक है। एक तरफ लोनार कह रहा है एमपी, नक्की लेक गुजरात, कोलेरू आंध्र प्रदेश, पुलकिट केरला, ठीक है। इसमें कह रहा है कि कौन सा सुमेलित है या नहीं। अब देखिए सुमेलित वाले में क्या है कि कई बार सुमेलित वाले में क्या है कि कई बार बस ऐसे दे देता है कि भाई इधर ऐसे देता, नंबरिंग देता है जिसमें मैच द फॉलोइंग करने वाले होते हैं, ठीक है। इसमें क्या हो जाता है, इसमें अगर आपको एक दो पता है ना, जैसे स्पेशली आप देखेंगे जैसे कि लोनार हो गई, कोलेरू हो गई, ठीक है, पुलकिट हो गई, चिल्का लेक हो गई, यही सब आप देखेंगे ऑप्शन में ये कुछ नदियां ऐसी हैं जो ज़रूर ज़रूर आप में मिलती हैं। और अगर आपने उसको बेसिक बस नोट करके पता कर लिया कि ये जो मेन फेमस नदियाँ आपको एक दो ऑप्शन में वो ज़रूर मिल जाती हैं, और पता है आप सीधे मिलाइए एक दो पे आंसर आ जाता है, ठीक है। तो इसलिए GEOGRAPHY इस हिसाब से पढ़नी है। जब आप पी वाई क्यू एनालिसिस करेंगे तो ये ध्यान रखना कि कहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा आ रहा है, या ऑप्शन में कौन सा ऐसा ऑप्शन है कि वो दस बार पूछा जा रहा है। जैसे World Geography आप पढ़ेंगे तो उसमें आप देखेंगे, अभी हम लोग डिस्कस जब करेंगे तो कुछ जो क्षेत्र हैं वहाँ से आपको ज़रूर, जैसे कि कोयला क्षेत्र हो गया, मतलब GEOGRAPHY तो वर्ल्ड हिस्ट्री का मैक्सिमम आपको प्रीवियस ईयर्स मिल जाता है। तो यहाँ पे कौन सा सुमेलित है, तो आपका इसमें सी जो सुमेलित है कोलेरू आंध्र प्रदेश में है। जबकि देखिए लोनार क्या है, लोनार आप देखेंगे तो आ, एम एच लिख देते हैं, महाराष्ट्र में है, ठीक है। नक्की लेक आप देखेंगे तो ये है राजस्थान में है। कोल्लू तो आंध्र प्रदेश सही है। पुलकिट लेक देखेंगे ना तो ये पुलकिट जो है ये आंध्रा, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बॉर्डर पे, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काजीरंगा किसके लिए जाना जाता है, ठीक है। हम लोग ये तो आपको पता होगा काजीरंगा, क्योंकि हमारे लिए प्राइड है काजीरंगा, तो गैंडे के लिए फेमस है, ठीक है। तो देखिए एक नदियों से रिलेटेड कौन सा कहना कि सुमिलित नहीं है, ठीक है। ये कई बार क्वेश्चन आया है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इसमें रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं, इसमें बस ऑप्शन एक दो चेंज कर देते हैं, जो फेमस नदियों के बांध है उसको आपको याद रखना पड़ेगा। क्या अब देखिए इसमें कौन सा सुमिलित नहीं है, मतलब तीन सुमिलित है, एक गलत है, कौन सा इसमें देखेंगे सी, ठीक है, क्योंकि ये जो है ना इसका आंसर हो जाएगा जो नागार्जुन सागर बांध है ना, ये गोदावरी नदी पे नहीं है। नागार्जुन सागर बांध देखेंगे तो ये है कृष्णा नदी पे, ठीक है। और देखेंगे इस बात से अगर लाभान्वित अगर स्टेट देखेंगे तो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना इससे लाभान्वित होते हैं, ठीक है, नागार्जुन सागर से। अब देखेंगे सरदार सरोवर बांध, ठीक है, नर्मदा पे स्पेशली कभी बार लाभान्वित स्टेट वगैरह पूछ ले तो ध्यान रखिएगा, क्योंकि बहुत बार ये सरदार सरोवर बांध से रिलेटेड क्वेश्चन बने हैं। तो इसमें लाभान्वित अगर स्टेट देखेंगे तो एमपी, एमएच मतलब महाराष्ट्र, राजस्थान और गुजरात, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा लाभान्वित स्टेट, क्योंकि बहुत टाइम तक इसमें जो बांध को लेकर डैम से लेकर विवाद बना हुआ था, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ जा बहुत बार आए हैं, तो ध्यान रखिएगा। और सब सही सुमिलित हैं, बस एक ही नहीं था गोदावरी नहीं कृष्णा नदी पे। क्या भारत में प्राकृतिक गैस का उत्पादन निम्न में से कहाँ से किया जाता है? आंध्र प्रदेश तट, बॉम्बे हाई, गुजरात तट, तमिलनाडु तट। देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा आपका आंसर, इसका हो जाएगा सी, मतलब बॉम्बे हाई। बॉम्बे हाई से रिलेटेड यहाँ पे पेट्रोलियम भी पाया जाता है, तो कई बार क्वेश्चन बने, तो ध्यान रखिए बॉम्बे हाई से हमारे अधिकांश जो है प्राकृतिक गैस का उत्पादन होता है, ठीक है। और देखेंगे तो लगभग यहाँ पे प्राकृतिक माना चार मतलब साढ़े चार सौ पाँच सौ मिलियन टन के आसपास माना जाता है। और हमारा भंडारण का लगभग जो सेवेंटी फाइव परसेंट है ना, हम लोग ज़्यादातर यहीं बॉम्बे हाई से ही निकालते हैं, तो इसलिए इसका आंसर सी हो जाएगा। निम्नलिखित राज्यों में से किसके द्वारा अपना वन अपना धन योजना प्रारंभ की गई थी, ठीक है। दो चीज़ ध्यान रखनी है कि भाई कुछ चीज़ें अगर पुरानी बहुत फेमस योजनाएं हो गई हैं, ठीक है, तो मैटर ये नहीं करता अगर आपका पीटी 2024 में तो, तो लास्ट के छः सात महीने वाला क्वेश्चन है, वो यूपी पीसीएस में आपको लास्ट के बहुत फेमस योजनाएं हैं, उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। वो हर सेक्टर में आपको इकोनॉमिक्स में, इन्वायरमेंट में, Geography में, हर सब्जेक्ट में देखने को मिलेंगी। वो आपको दस दस बीस बीस साल की भी पूछ लेते हैं। तो अपना धन अपना वन, अपना वन अपना धन योजना प्रारंभ की गई थी हिमाचल प्रदेश द्वारा, ठीक है। इसलिए फेमस हुई थी। देखेंगे इसके अंतर्गत लोगों को ना अपनी भूमि पर कहा गया था एक मनपसंद पौधा लगाएं, और इसमें क्या है मनपसंद पौधा लगाएं और साथ में इसको हिमाचल प्रदेश जो वहाँ का वन विभाग है उसने मुफ्त में लोगों को पौधे दिए थे। इस पर एक प्रकार से लोग अपने मनपसंद का पौधा ले जाते थे, उसकी मनपसंद का होगा लोग टेक केयर भी अच्छे से करेंगे, उसको उगाएंगे भी अच्छे, और हमारे वनावरण वृक्षावरण इसमें थोड़ी सी बढ़ोतरी भी होगी, तो इसलिए ये फेमस है। अब देखिए एक तो लोकेशन वाला होता है, हम लोग यहाँ पे जहाँ पे डिस्कस करेंगे तो आप लोग मैप में एक बार देख लीजिएगा, ठीक है, कि वो चीज़ें हैं कहाँ पे। क्या क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्नलिखित देशों का अवरोही क्रम कौन सा है, ठीक है, तो देख लेते हैं कि क्षेत्रफल की दृष्टि से देखें अवरोही क्रम तो सबसे पहले आएगा आपका ऑस्ट्रेलिया, फिर आएगा ब्राज़ील, ठीक है, देन अपना प्यारा भारत, फिर आएगा अर्जेंटीना, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया, ये भारत, ब्राज़ील, बी। निम्नलिखित कौन सा देश हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक है, ठीक है। अब देखिए हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक है, ये क्वेश्चन कई बार आया, ठीक है, बहुत बार आ, आ, अपने यहाँ लोग मार आंसर मार देते हैं कि सूरत की वजह से, ठीक है। हमारे यहाँ सूरत क्या होता है कि सबसे ज़्यादा हमारे यहाँ सूरत में हीरे का पॉलिशिंग और इन सब की कार्य होता है, ठीक है। तो अगर सबसे बड़ा उत्पादक देखेंगे तो रसिया है, रूस, ठीक है। कुछ यहाँ पे देखिए हीरे, अगर यहाँ पे एडिशनल इन्फॉर्मेशन देखेंगे तो जो 2019 में रिपोर्ट आई थी उसमें टॉप थ्री में देखेंगे तो पहला तो रसिया ही हो गया, सेकंड नंबर पे हमारा कौन सा था, बोत्सवाना था, ठीक है, बोत्सवाना था, और थर्ड नंबर पे कनाडा था। तो टॉप थ्री भी याद रखिएगा, कभी ऑप्शन में रसिया ना रहे तो बोत्सवाना कनाडा अगर होता है तो इसमें दो नंबर पे तीन नंबर पे है, ठीक है। नेक्स्ट में कौन सा देश अरल सागर के किनारे पर अवस्थित है, ठीक है। अगर इसका देखेंगे तो इसमें हम देख लेते हैं अरल सागर के किनारे पर दो देश, कजाकिस्तान तथा उज्बेकिस्तान, ठीक है। तो इसका आंसर तो ये हो जाएगा कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान स्थित है। जबकि इसमें दो क्वेश्चन और आता है, कई बार पूछा जाता है कि अरब सागर में कौन सी दो नदियाँ गिरती हैं, काफ़ी फेमस है, ठीक है। तो अगर अरल, ठीक है, ये अरब नहीं अरल होगा, अरल, अरल सागर में देखेंगे तो एक होती आमू, उसको बोलते हैं आमू दरिया, और दूसरा होता है सीरी, सीर दरिया करके, ठीक है, सीर दरिया। तो ये भी कई बार कई स्टेट में क्वेश्चन आया है तो कि अरल सागर में इसमें से निम्नलिखित में से ऐसे मतलब चार ऑप्शन में से दे देते हैं कि इसमें से एक दो डाल देते हैं, अगर दोनों डाल देते हैं तो इसमें एक या दो, दो तीन ऐसे करके देते हैं, या पूछ लेते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी एक नदियाँ जो अरल सागर में गिरती हैं। तो ध्यान रखिएगा आमू तथा सीर दरिया करके। प्लस यहाँ पे एक और आपको इन्फॉर्मेशन दे दे रहे हैं, क्योंकि बस मकसद इसका ये नहीं है कि आपको केवल क्वेश्चन डिस्कस किया जाए, उससे रिलेटेड और भी जो क्वेश्चन बनते हैं उसको भी डिस्कस कर लिया जाए। अब देखिए एक तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं कैस्पियन सागर, आप लोगों ने अगर देखा हो तो कैस्पियन सागर के किनारे अवस्थित देश पूछ लेते हैं, ठीक है। तो कैस्पियन सागर के अवस्थित पांच देश देखेंगे तो ध्यान रखिएगा कैस्पियन सागर के किनारे है ईरान, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, अजरबैजान और रूस, ठीक है। तो ये कैस्पियन सागर के तट पर अवस्थित है, ये भी बहुत बार क्वेश्चन आता है, तो इम्पोर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट कह रहे हैं कि नेक्स्ट में आपको मैच द फॉलोइंग वाले हैं। अगर देखिए इसमें एक दो आपको पता है तो सीधे आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। पहले देखिए गुरु महिसानी किसके लिए फेमस है, सीधे देखेंगे तो ये लॉ अयस्क के लिए फेमस है, ठीक है। ए का तीन, देखिए अगर आपको पता चल गया अच्छा ए का तीन है तो आपको सीधे यहाँ पे पता चल गया अच्छा अब तो दो ऑप्शन में से आपको देखना ही नहीं, दो कट हो गया, अब दो ही में से आपको डिफाइन करना है। अगर आपको बी पता है कि भाई तलचर किसके लिए फेमस है, ठीक है, तो अगर आपको पहले भी केवल पता है तलचर किसके लिए फेमस है तो तलचर फेमस है कोयला के लिए, तो सीधे आपका बी का चार ए मतलब आंसर आ गया, ठीक है। अब जादूगढ़ा देखेंगे यूरेनियम के, जावर है सीसा के लिए, ठीक है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। चलिए कह रहे हैं निम्नलिखित भारत के निम्नलिखित बंदरगाहों में कौन सा खुला सागरी बंदरगाह है, ठीक है। दो तीन बंदरगाह से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, ध्यान रखना होगा कि भारत में बंदरगाह या समुद्र तट की लंबाई सॉरी गहराई या कहाँ से नापी जाती है, सबसे बड़ा पत्तनगाह, सबसे ज़्यादा व्यापार किस पोर्ट से होता है, सबसे गहरा कौन सा है, कौन सा प्राकृतिक बंदरगाह है, कौन सा मानव निर्मित बंदरगाह है, बस बंदरगाह से रिलेटेड यही सब क्वेश्चन बनते हैं। लास्ट के अगर आप तीस साल तक क्वेश्चन एनालिसिस करने के बाद ये निकला है। अब देखिए यहाँ पे कह रहे हैं खुला सागरी बंदरगाह। अगर खुला सागरी बंदरगाह देखेंगे तो आ, खुला सागरी बंदरगाह वह बंदरगाह होता है जहाँ जो जलीय पोत होते हैं ना वो दूर खुले सागर में अपना लंगर डालते हैं, ठीक है, तो उसको खुला बं, सागरी बंदरगाह कहते हैं। अगर सिंपल सा आप समझेंगे तो जो जहाज़ें आती हैं वो दूर सागर में ही अपना लंगर डालती हैं, रुकती हैं। तो भारत में जो है इस बंदरगाह का सबसे अच्छा उदाहरण क्या है, अपना चेन्नई का। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। क्या भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें सागौन का वन पाया जाता है, ठीक है। अगर देखेंगे तो सागौन को क्या कहते हैं, सागौन को टिक भी कहते हैं। सागौन देखेंगे तो मानसूनी जलवायु का सबसे प्रमुख वृक्ष है, ठीक है। ये मुख्यतः कहाँ पे, छत्तीसगढ़, झारखंड, एमपी, उड़ीसा, हिमालय के गिरपदी, तमिलनाडु, केरल, पूर्वी, इन सब में पाया जाता है। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा इसका, झारखंड। अब देखिए ये क्वेश्चन अगर आपने देखा होगा तो मोस्ट मतलब सबसे ज़्यादा पूछे जाने क्वेश्चन में से एक है। निम्नलिखित में दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी क्या है। बस दो ही चीज़ में लोगों को कन्फ्यूजन होती है कि भाई दोदा बेतरा है या अनामुडी है। तो पहले देखते हैं दोदा, जो डोटा बेटा बोलते हैं इसको, ठीक है, इसकी जो है ऊंचाई जो है लगभग देखेंगे तो छब्बीस थर्टी सेवन है, और अनामुडी की कितनी है, इसकी है छब्बीस नाइन्टी फाइव, ठीक है, मीटर में है। तो अब आपको क्लियर हो गया सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, क्योंकि ये देखिए छब्बीस सैंतीस ये नाइन्टी फाइव है। निम्नलिखित में कौन सा राज्य भारत के मैग्नीज का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य है, ठीक है।
तो इसमें आंसर देखिए मैग्नीज का जो है इसमें जो है एमपी है, ठीक है। टोटल जो आ, आ, उत्पादन होता है उसमें लगभग तैंतीस परसेंट जो मैग्नीज का उत्पादन कहाँ पे होता है, एमपी में होता है। इसके पश्चात आप देखेंगे तो महाराष्ट्र सत्ताईस परसेंट लगभग होता है और उड़ीसा में होता है सोलह परसेंट के आसपास, ठीक है। तो ध्यान रखना है तैंतीस परसेंट अकेले एमपी में होता है। मूंगफली निम्नलिखित में से कहाँ की प्रमुख फसल है? तो मूंगफली कहाँ की है? इसका तो सीधे आंसर है कि गाम्बिया में है, लेकिन इंडिया में सबसे ज़्यादा मूंगफली का उत्पादन कहाँ पे होता है? ठीक है, अगर आपको ये पता तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। हालांकि बता देते हैं, ये कई बार पूछा, कई सालों से लगातार अपना गुजरात जो है मूंगफली उत्पादन में नंबर वन पे चल रहा है, ठीक है। तो आपको अब सेकंड नंबर बताना होगा। कह रहा है कि संयुक्त राज्य अमेरिका में दक्षिणी कैलिफोर्निया में किसका मृत घाटी मतलब डेथ वैली निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? तो डेथ वैली आप देखेंगे तो वहाँ पे उदाहरण है रिफ्ट वैली का, मतलब भ्रंश के क्रियान्वयन द्वारा उत्पन्न रिफ्ट घाटी या दरार घाटी एक महत्वपूर्ण जो स्थलाकृति होती है, ठीक है। कह रहे हैं दक्षिणी कैलिफोर्निया में जो जो है इसमें ये कहाँ पे स्थित है? दो चीज़ आपको यहाँ पे एक क्वेश्चन से भी पता चले कि भाई जो डेथ वैली किसको कैलिफोर्निया में कहा जाता है तो वो होता है रिफ्ट घाटी, ठीक है। तो डेथ वैली कई बार क्वेश्चन होता है कहाँ पे अवस्थित है, तो दक्षिणी कैलिफोर्निया में अवस्थित है, तो यहाँ पे ध्यान रखना। एक तो आपको कुछ चीज़ें देखिए, निम्नलिखित में से शीतोष्ण घास का मैदान नहीं है। कुछ चीज़ें आपको देखिए, हम लोगों ने उसमें भी जो पी वाई क्यू की जरूरी एक वीडियो डिस्कस किया था, उसमें भी बताया था कि वर्ल्ड में जहाँ पे आपको घास का मैदान है स्पेशली, ठीक है, वो आपको याद होनी चाहिए। जैसे कैडबरी हो गया, वेल्ड हो गया, पंपास हो गया, डाउन्स हो गया, ठीक है, सवाना कहाँ पे, तो बस आप लोग ये चीज़ें जो बहुत ही चर्चा में रहते हैं, आपने नाम सुना होगा, तो कुछ ट्रिक करके वो याद कर लीजिए, तो इससे रिलेटेड कभी क्वेश्चन नहीं गलत होगा आपको। तो देखेंगे तो शीतोष्ण घास का मैदान कौन सा नहीं है, सवाना नहीं है, ठीक है। सवाना एक क्या है, उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है, ठीक है। और जो हमारे जो है ये शीतोष्ण घास के मैदान है, पंपास, वेल्ड, डाउन्स, जबकि सवाना जो है उष्णकटिबंधीय, शीतोष्ण नहीं उष्ण की है। यार निम्नलिखित में से किस सागर की लवणता सबसे अधिक है? ठीक है, देखिए कई बार क्वेश्चन आया है और इसमें कई लोगों को कन्फ्यूजन हो जाता है, तो आप देखेंगे इसमें देख लेते हैं कि मृत सागर जो है ये कहाँ पे, तो ध्यान रखना कि अगर आपको सबसे ज़्यादा पता है, ठीक है, तो वो नहीं, ऑप्शन में पूछते हैं कि सबसे ज़्यादा लवणता कहाँ पे है। वैसे सबसे ज़्यादा देखेंगे तो एक जो वान झील तुर्की की है वहाँ पे पाई जाती है, लेकिन ऑप्शन में देखेंगे तो इसमें क्या होगा कि मृत जो डेथ सी है इसमें सबसे ज़्यादा लवणता होती है, लगभग आप देखेंगे तो 240 होती है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? अब इसमें कह रहा है कि आपको बताना है, एक तरफ जनजाति एक तरफ कह रहा है कहाँ पे लोकेटेड है, ठीक है। देखिए चार पांच जनजातियाँ होती हैं जो उसमें से क्वेश्चन घुमा फिरा के पाँच क्या मतलब सात आठ मान लीजिए, वहीं से आपको घुमा फिरा के आता है। तो इसमें आंसर कह रहा है सुमिलित नहीं है, तो इसमें आंसर बी हो जाएगा। बंतू जो है सहारा में नहीं पाई जाती, जो है बंतू कहाँ पे, मध्य तथा दक्षिणी अफ्रीका का निवासी करने वाली एक प्रमुख जनजाति है, ठीक है। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। निम्न कहाँ पर विश्व का सबसे बड़ा प्रमाणिक तेल भंडार स्थित है? तो इसमें कह रहा है कि आ, मतलब इन तेल भंडार सबसे ज़्यादा अगर देखेंगे एक ओपेक होता है, ठीक है, ओ ई पी सी, ठीक है। ओपेक के बारे में आपको कमेंट बॉक्स में थोड़ा सा बताना है क्योंकि क्वेश्चन बन सकता है, क्योंकि तेल से रिलेटेड क्वेश्चन कई बार चर्चा में बनी हुई है, प्राइजेज अप्स एंड डाउन्स होती हैं वर्ल्ड में जो कन्फ्लिक्ट होता है तेल को लेकर, तो उससे आप ओपेक के बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। हालांकि देखेंगे सबसे ज़्यादा ओपेक की एक रिपोर्ट आई थी, उसके अनुसार वेनेजुएला फर्स्ट नंबर पे, सेकंड पे सऊदी अरब है, तो सबसे ज़्यादा भंडारण इसका आंसर ए हो जाएगा। देखिए इसमें बताना है कि आपको सही व्याख्या कर रखे या नहीं, या स्टेटमेंट सही करें। मरुस्थल शाश्वत ऊर्जा उत्पादन के प्रभावी स्रोत हो सकते हैं, ठीक है, जनरल सा स्टेटमेंट ऐसा ही हो सकते हैं। कह रहा है जितनी ऊर्जा मानव जाति एक वर्ष में उपभोग करता है उससे अधिक ऊर्जा मरुस्थल छः घंटे में सूर्योदय से प्राप्त कर लेते हैं, ठीक है। तो ये दोनों स्टेटमेंट सही है और एक दूसरे की सही व्याख्या कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि देखिए प्रभावी स्रोत है, क्योंकि क्योंकि अगर ऐसे लगा के देखें बीच में क्योंकि लगाएंगे तो दोनों स्टेटमेंट आपको मैच हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्या है कि राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजनाओं के के उत्तर दक्षिण तथा पूर्व पश्चिम गलियारे मिलते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन कई बार आता है, कहाँ पे मिलते हैं, तो अपने इसलिए ये क्वेश्चन पूछा जाता है क्योंकि ये अपने यूपी से इन सबसे रिलेटेड क्वेश्चन है काफ़ी, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, झांसी, ठीक है। अब देखिए कौन सा इसमें दर्रा सुमेलित नहीं है, निम्नलिखित कर रहे हैं नीचे, तो दर्रे में आप देखेंगे क्या होता है कि आ, जो बहुत ही फेमस दर्रे हैं, ठीक है, आपको एक लिस्ट बना के साइड में किस स्टेट में स्टेट है या फिर मैप में एक बार देख लीजिए कि वो कहाँ कहाँ पे लोकेटेड है, तो एक उससे चीज़ आपको याद हो जाएंगी, क्योंकि घुमा फिरा के बहुत ही कम लिमिटेड है जो चीज़ें आपको ऑप्शन में रहती हैं। तो कौन सा सुमेलित नहीं है, तो इसमें देखिए नाथुला, नाथुला आप देखेंगे तो पहले ही ऑप्शन पढ़ते हुए आपको पता है नाथुला में एक बार क्या हुआ था, अभी आ, कुछ साल पहले इंडिया वर्सेस चाइना का जो थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट हुआ था नाथुला को लेके, ठीक है। तो नाथुला कहाँ पे है? नाथुला है दर्रा सिक्किम में, अरुणाचल प्रदेश में नहीं, सिक्किम में अवस्थित है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा नाथुला सिक्किम में है। अब देखिए इसमें क्या है कि नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा कह रहा है कि और सब सही है, ठीक है, लिपुलेख उत्तराखंड, रोहतांग हिमाचल और पालघाट केरला में। कल निम्नलिखित में से कौन भारत में प्राकृतिक बंदरगाह है, ठीक है। इसमें देखिए प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है, तो देखेंगे इसमें हमारा जो है कोच्चि, विशाखापट्टनम, चेन्नई, तूतीकोरिन। प्राकृतिक बंदरगाह कौन है, यही क्वेश्चन आते हैं, कई बार आए हैं। तो इसमें दो और चार, मतलब कोच्चि और विशाखापट्टनम, ठीक है। तो सर्वाधिक प्राचीन बंदरगाह जो है हमारा कौन सा है, और एक क्वेश्चन था वही कह रहे हैं कि सबसे सर्वाधिक प्राचीन बंदरगाह करके एक बार क्वेश्चन आया था, तो ध्यान रखिएगा। हालांकि ये प्राकृतिक बंदरगाह तो आपको पता चल गया ना, तो इसका आंसर ये हो जाएगा डी। लेकिन अगर पूछा कि सर्वाधिक प्राचीन बंदरगाह भारत का कौन सा है, तो उसमें चेन्नई आपको मार्क करना है, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन आया है, चेन्नई सबसे प्राचीन है। अब देखिए कह रहे हैं कि निम्नलिखित नदियों में से किसका उद्गम भारत में नहीं है, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो भारत में नहीं है तो आ, सतलज का उद्गम कहाँ पे होता है? सतलज का देखिए अगर देखेंगे तो सतलज नदी का उद्गम होता है मानसरोवर, मानसरोवर झील से होता है, ठीक है। कहाँ पे? तिब्बत के समीप एक होता है, नाम सुना होगा आपने, राकस, राकस ताल करके जगह है, ठीक है। यहाँ से सतलज का जो होता है उत्पत्ति होती है, तो इसलिए इसका आंसर ए हो जाएगा क्योंकि ये भारत में उद्गम नहीं होता। लेकिन अब आपको क्या करना है कि इसका आंसर जो है शेष, क्योंकि रावी, व्यास और चेनाब इन नदियों का आपको कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है, ठीक है, कि इन सब की उत्पत्ति कहाँ से होती है, क्योंकि उत्पत्ति से रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं, तो ध्यान बताइएगा। निम्नलिखित किसे रामसर का दर्जा प्राप्त है? रामसर, ठीक है। देखिए अगर आपने देखेंगे प्रेजेंट टाइम के हिसाब से अगर देखेंगे तो चिल्का, लोकटक, वुलर और केवलादेव, ठीक है। देखिए प्रेजेंट टाइम में आपको अगर देखेंगे तो रामसर कन्वेंशन के अंतर्गत सभी जो है नदियाँ, मतलब चिल्का, लोकटक, वुलर, केवलादेव सभी जो है सम्मिलित है। अब देखिए रामसर कन्वेंशन क्या था, आपने सुना होगा रामसर कन्वेंशन जो है एक जगह है रामसर करके, कहाँ पे है? यह है ईरान में, ठीक है। वहाँ पे एक कन्वेंशन हुआ था 1971 में। तो इसमें क्या है, इसके थ्रू यहाँ से ये रामसर कन्वेंशन जो रामसर साइट से अवधारणा यहाँ से निकल के आई थी। अब आपको थोड़ा सा इसके बारे में पढ़ना है रामसर कन्वेंशन के बारे में, क्योंकि अगर यहाँ पे देखिए आपको संपूर्ण तैयारी करनी है, अगर आपकी बार सिलेक्शन लेना, आपकी अच्छी खासी वैकेंसी भी आ रही है, ठीक है, तो थोड़ा सा जो होमवर्क दिया जा रहा है आप स्ट्रिक्टली थोड़ा सा फॉलो करने की उसकी कोशिश करिए, ठीक है। और एक क्वेश्चन ये भी है कि यूपी में कितने रामसर साइट्स हैं, ठीक है, बस आपको नंबर बताना, नाम नहीं लिखना है, नंबरिंग बतानी है कि कितनी है, कि 10, 15, 20, 25 ऐसी कितनी, आपको ये दो होमवर्क है, ठीक है। चलिए इस लेक्चर को ना बहुत लंबा नहीं करते हैं क्योंकि पहला लेक्चर है, थोड़ा सा आप लोग फीडबैक दीजिएगा कि कैसा लग रहा है आपको, इसमें और चीज़ें क्या इंप्रूव की जा सकती हैं, क्या और बढ़ाई जा सकती हैं, ठीक है। लेंथ अगली बार से आपको पूरा फुल लेंथ की अच्छी खासी मतलब एक घंटे के आसपास हम लोग लेके आएंगे। तो जैसा भी लगे आप लाइक्स करिए, चैनल को सब्सक्राइब शेयर करिए लोगों के बीच में। कुछ भी अगर डाउट हो किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड आप उसको ज़रूर देखिए। और भी जो हमारे इनिशिएटिव आ रहे हैं वो ज़रूर देखिए, क्योंकि वो आपकी पीटी के लिए जो अभी होने वाला 2024 17 मार्च, उसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट अभी जो सीरीज चल रही है उसके लिए, ठीक है। तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं अपने सेकेंड लेक्चर में इसी के, तब तक के लिए धन्यवाद।